दोस्तो शिवरात्री का आध्यात्मिक वेवेग्यानिक दोनों ही तरीकों से मैतो है शिवरात्री का अर्थ है हर महिने का चौदवा दिन यानि कि चतुरदशी का दिन जो कि अमावश्या से एक दिन पहले आता है एक बर्स में बारा या तेरा शिवरात्रियां होती है इन सभी में से फागुन मास میں पढ़ने वाली शिवरातरी को महा शिवरातरी कहते हैं। को अपनी मनवांचित फल परदान करते हैं दोस्तो बगवान शीफ शंकर तो इतने भोले हैं कि जो जल चड़ाने मातर से प्रसन हो जाते हैं धन चाने वाले को धन मिलता है शुक सम्रदी चाने वाले को शुक सम्रदी मिलती है और पुत्र चाने वालों को पुत्र की प्राप् है तो इस वीडियो को पूरा अंते तक देखें और कमेंट बॉक्स में हर महादेव शिव शंकर भोलेनात एक बार पूर्ण सरदाभाव से लिख नाम बिल्कुल भी ना बूले दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे उन 11 चीजों के बारे में यानि की उन 11 चीजों में से कोई भी एक चीज शिव को चड़ा देते हैं तो आपकी हर महादेव दोस्त इस एक महामंत्र को जपने से हर प्रकार की परिशाने दूर हो जाती है भगवान शिव तुरंत ही उन 11 चीजों के बारे में यानि की उन 11 चीजों में से कोई भी एक चीज शिव को चड़ा देते हैं तो आपकी हर मनो कामना पूर्ण होती है धनसंबंदी हर प्रकार की समझ्याएं खतम हो जाती है यानि आपको इन 11 में से कोई भी एक चीज चड़ानी है अगर आप चाहते ह कि आपका आने वाला समय सुभी हो और अच्छा ही हो और आपके साथ हमेशा भागय का साथ बना रहे तो आप इस एक चीज को जरूर चड़ाएं और इस पूरी वीडियो को जरूर देखें दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि वह कौन सी चीज है यह चड़ाने से सा एक फूल है जिसे चड़ाने से हर प्रकार की संकट को दूर हो जाते हैं लेकिन सबसे पहले हम जानेंगे उन चीजों के बारे में भोले नात को चड़ाने से आप उन्हें प्रसंद कर सकते हैं वैसे तो मैंने भी आपको बताया भगवान शिव प्रंत और तत्काल प्रसं सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको जूरू सब्सक्राइब कर ले और अगर आप को अमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक करना ना भूले और साती बैल के आइकन को जूरू दवाएं मेरी लीटेस्ट वीडियो का नोटिफेकेशन सबसे पहले प समुध्रमंथन के समय निकले हुए विश को पीने के बाद शिव का रंग काला पड़ गया था तो उन्हें शांत करने के लिए शिव को सितलता प्रदान करने के लिए समस्त देवी देवताव ने उन पर जल अर्पित किया था इसलिए अगर आप भगवान भोले नात को सिर्फ जल ही अर्पित करते हैं तो एक इसका विशेश महतव है और इसका आपको पून लाब भी मिलता है आपकी हर प्रकार की मनोकामना पून होती है इसके साथ ही दोस्तों हम बात करते हैं दूसरी चीज आप क्या चला सकते हैं भगवान भोले नात को दूसरी चीज के बारे में बात की जाए तो वह है पत्र भगवान के तीन नेत्रों का परतीक है दोस्तों इन्हें यह बहुती और अत्यंत प्रिय है अगर आप चाहते हैं तो भगवान भोलेनाथ सबसे पहले आपकी जुमनो कामना है इसको पून करते हैं तो आपको प्रभू आसुतोष के पूजन में अभी शेक सबसे पहले करना चाहिए और उसके बाद आपको बेल पत्र चड़ाना चाहिए पवित्र गर्णतों में इस बात का वर्णन मिलता है कि भगवान भोलेनाथ को कोई भी चीज़ दान करने का आपको इतना वड़ा पुन्य मिलता है कि एक करोड़ करन्या दान के बर चड़ाए क्योंकि इससे आपको सोने के दाम के बराबर फल मिलता है और भगवान भोलेनाथ आपसे बहुती जल्दी प्रसंद होते हैं इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं नेक्ट चीज़ के बारे में नेक्ट चीज़ है धतूरा भगवान धतूरे को अत्यंत प्रिय कर को प्रदान करें प्रसंद है कि अरगने से लोग कि दूर भी अगर आगर आप लोलेनाथ यह अत्यंत प्री है तो बहुत को पूरान के अनुसार शिव जी ने जब सागर मंतन से निकला विश को पी लिया था तब वैव्यकुल होने लगे थे तब अश्वनी कुमार ने बांग धतूरा बेल शिव जी को ब्यकुलता को दूर किया जाए इसलिए उनको चढ़ाया था और शिव भगवार ने इस धतूरे क वो पिया था शिवलिंग पर केवल धतूरा ही नहीं बलकि इसमें मन इमन अपने विचारों की कडवाहाट भी अर्पित कर दे इसके बाद दोस्तों हम जानते हैं अगली चीज के बारे में अगली चीज है भांग शिव हमेशा ध्यान मगन रहते हैं भांग ध्यान के इंद्रि भांग दी गई लेकिन भगवान ने हर कडवाहाट और नकारत्मा को नकारात्मक्ता को आत्म साथ किया इसलिए भांग भी उन्हें अत्यंत प्रिय है भगवान शिव को इस बात के लिए भी बचाना जाता है कि संसार को व्यापत हर बुराय और नकारत्मक्त चीजों को अप अपने भक्तों की रक्षा करते हैं इसलिए हो सके तो आपको भांग का भी ध्यान अकना चाहिए और उन्हें भांग चड़ाने चाहिए इस समय में यानि कि सावन के महिने में आपको भांग अवसे चड़ाने चाहिए इसके बाद हम जानते हैं अगली उस चीज के बारे में जिसका आप दान कर सकते हैं इसके बाद है भगवान शीव को अगर आप चाहें तो कपूर भी अर्पित कर सकते हैं कपूर एक प्रकार का मंत्र है दोस्तों यानि कि जो कपूर के समान उज्वल है कपूर के वातावरन को सुद्ध और पवित्र बनाती है और भगवान भोलेनात की महक से भगवान भोलेनात को अत्यनत प्रेम है और भगवान भोलेनात के लिए ये बहुती अन्यवारे भी है तो आप सावन के महिने में हो सके तो कपूर का दान जरूर करें इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स चीज की वह कौन सी है तो भगवान बोलेनत को चड़ा सकते हैं इसके बाद जो चीज है वह है दूद दूद सावन मास में दूद का सेवन निशेद है दूद एक मार्च में सावन के महिने में स्वास्ते के लिए गुणकारी की बजाए हानिकारक होता है क्योंकि हम सब जानते हैं कि इस मास में दूद का सेवन निशेद बताया गया है इसलिए सावन में दूद का सेवन ना करते हुए भगवान शिव को अरपित करें और उसे शिव को अरपित करने का विदान बताया गया है इसके बाद दोस्तों हम जानते हैं और आप क्या अर्पित कर सकते हैं इसके बाद है चावल चावल को भी आप कहा गया है अक्षत जैसे आप चड़ा सकते हैं अक्सद का अर्थ है जो दन दाने से परिपूर्थ हो और इसका रंग सफेद होता है और जैसा कि आज जानते हैं स्वन यानि के जन्नत का रंग praying है इसलिए हमें धर्ती पर रहते हुए और मिर्द्यु क्व distinction बिचनद पराव ठाहितAl किसी भी पूजन के समय गुलाल हल्दी कुमकुम अर्पित करने के बाद अक्सद चड़ाय जाते हैं और अगर यह अर्पित ना हो तो शिव की पूजा पूरी नहीं मानी जाती है यहां तक कि पूजा में आवशेक शामगरी ना हो तो चलेगा लेकिन अगर अगर आपने अक्स किया जाता था इनकी खुश्बू से वातावरण खिल जाता है आए आये तो जानते हैं चंदन का उप्योग अगर आप इसे अपने मस्तक पर लगाते हैं या फिर आप बोलेनात के मस्तक पर लगाते हैं तो इससे आपके समाज में आपका मान सम्मान बढ़ता है आपके प्र प्राप्ट कर सकते हैं और समाज में मानसंबान प्राप्ट कर सकते हैं। भश्म को लगाकर भगवान शिव कुद को मृत आतवाओं से जोडते हैं। उसके अनुसार मरने के बाद मृत व्यक्ति को जलाने के पश्चात बची हुई राघ में, उनके जीवन का कोई अंसेश नहीग । ना उनके दुख, ना कोई बुराई ना कोई अच्छाई व्यक्ति किसी भी प्रकार से उनके लिए सम्मिलित नहीं होता इसलिए वे रात पवित्र होती है। उसमें किसी प्रकार का गुण अवगुण नहीं हो पाता है। ऐसी राख को भगवान शिव को अपने तन पर लगा करके सम्मानित करें। आपने आपने बस्म पर लगा सकते हैं। बश्म करदे। करोधित के और उनके समीब रहे। और उनके कानों में के जरिये हमेशा उनके साथ रहे। जब पारवती ने खुद को अगनी के हवाले किया तो भगवान शिव ने उनकी भष्ण को अपने स्रीर पर लगाया। इसलिए तभी से भष्ण को उनका प्रियव ओग माना जाता है और उनके द्वारा उसका लेप किया जाता है। इसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं। भगवान भोले नात को अगरवती जलाकर उने प्रसन कर सकते हैं। इस चीज के बारे में तो आप सभी जानते ही हैं। भगवान शिव की उत्पत्ती की कथा पारवती जी से कहिए। यानि कि भगवान शिव की उत्पत्ती की कथा आप माता पारवती के चित्र यानि कि तस्वीर या पर आप उनकी मूट्टी के सामने बैठ कर कहिए। भगवान शिव जी ने जब जगत की कल्यान के लिए अपनी आंके बंद की तो उस जगह पर उन्होंने अपना रूप रूद्राक्ष के रूप में ले लिया था उसी समय से जब भी रूद्राक्स पर कोई फन लगता है तो रूद्र के समान होता है और उसे रूद्र कहते हैं, रूद्राक्स का ध्यान करते हैं या फिर आप बोले नात को चड़ाते हैं तो आपकी हर्मनों कामना पूर्ण होती है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक लिए दे में इजाज़ा धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, ओग नमस्षिवाए या फिर जै बज़ना